नैन से मुझे याद आया, भर आए जल राजीव नैना, यहाँ ये भी कहीं लिखा हुआ है। ये शायद माँ भगवती की इन्होंने आराधना करी थी, दुर्गा माता की, श्री राम ने। तभी तो दुर्गा दशहरे के दिन पे वो होता है ना कि दशहरे के दिन पे दुर्गा माता और रावण को भी उसी दिन मारा था। तो उन्होंने अपने आंख निकाल के दी थी ना भगवान श्री राम ने, कि एक पुष्प कम पड़ रहा था, एक फूल कम पड़ रहा था, तो उन्होंने अपने खुद की आंख निकाल दी कि ये लीजिए माता।
भगवान शिव का अभिषेक कर रहे हैं।
हाँ, ये कहानी मुझे जाननी है थोड़ी।
और जैसे ही शिव का अभिषेक करते करते एक पुष्प कम पड़ गया, बेलपत्र,
अच्छा।
बेलपत्र कम पड़ गया प्रभु, बेलपत्र कम पड़ गया प्रभु, बेलपत्र।
हाँ।
भगवान ने अपनी एक आंख निकाली, हर हर महादेव, और उल्टी करके चढ़ा डाली।
और
इसलिए कहा त्रिदलम। बेलपत्र क्या होता है? तीन दल, त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रियायुधम त्रिजन्म पाप संहारम एक बिल्व पत्र शिवार्पणम।
हाँ।
एक बेल का पत्र कोई भगवान महादेव को चढ़ा दे तो तीन जन्म के पाप खा जाऊं उसके मैं।
ओ
कब से? इसलिए बेलपत्र उल्टा चढ़ता है।
अच्छा,
अब आंख निकाली, अब वो ऐसे ही रख दे तो उल्टा कर दिया भगवान ने उसको।
उल्टा कर,
इसलिए बेलपत्र आज भी चढ़ाया जाता तो उसको उल्टा चढ़ाने चढ़ाने का नियम है।
उल्टा चढ़ाते हैं हमेशा।
एक त्रिजन्म पाप संहारम, एक बिल्व पत्र शिवार्पणम। और अभी कल ही मैं महाकाल दर्शन करके लौटा तो वहां जब आरती में पंडित जी ने ऐसे करके मुझे बुलाया तो ऐसे पुष्प फेंका और त्रिनेत्रम त्रिदलम बेलपत्र मेरे हाथ में आ गया। ये सब मैं कभी बांधता नहीं, लेकिन देखो महाकाल का धागा है ये।
आ हा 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 आ
ये नहीं तो मैं, मैं यही मेरा इतना ही होता है, लेकिन ये बंधा मैं कभी बांधता नहीं धागे वागे। लोग सोचेंगे आपके पॉडकास्ट में पता नहीं अरे क्या बांधे भाई, कुछ जादू टोटका तो ही करते, तो भाई कुछ नहीं है, महाकाल में धागा बंध गया था, इसलिए महाकाल का सम्मान है।
जय महादेव। मेरे पास सवाल तो और भी बहुत सारे हैं, मुझे बहुत मज़ा आ रहा है, पर मुझे लगता है कि पॉडकास्ट लंबा, अगर आप लोगों को मज़ा आ रहा है तो आप कमेंट करके बताना ज़रूर। आज भले पॉडकास्ट थोड़े कम में कर दूं, लेकिन अगर आपके भी सवाल होंगे तो अगली बार मैं महाराज जी को वापस से बुलाऊंगा। खैर ऐसा इसका मतलब ये नहीं है कि मैं पॉडकास्ट खत्म करने वाला हूँ, अभी हम और बात करेंगे इस पर। आप, आपको अच्छा लग रहा है पॉडकास्ट?
हमें तो जहाँ बिठाओ वहीं अच्छा है। हमसे कोई एक बात पूछता तो फिर वहाँ दस प्रश्न खड़े हो जाते हैं, दस उत्तर खड़े हो जाते।
नीम करोली बाबा जी के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। उन्हें माना जाता है और वो है भी, मैं भी मानता हूँ, श्री हनुमान जी का ही अवतार थे वो। तो इनकी कुछ कहानी आप बता सकते हैं कि कब ऐसा लोगों को लगना शुरू हो गया कि यही हनुमान जी हैं, और क्या ऐसा सच में होता है कि हनुमान जी आज हमारे बीच में ही हैं और अलग-अलग माध्यम से वो किसी संत के रूप में, किसी उनके रूप में हमारे बीच में ही हैं हमेशा?
देखिए, नीम करोली बाबा को मैं सिर्फ इतना ही जानता हूँ कि नीम करोली बाबा कोई है ना।
ठीक है,
मैं कैंची धाम गया, ना मैंने कभी उनको पढ़ा, ना मैंने कभी किसी भी उनकी लीला का या जन्म का या उनका क्या, कभी इस बारे में मुझे पता ही नहीं है।
ठीक है, अच्छा,
बस लेकिन इतना है कि जब जब उनका स्वरूप देखते हैं तो बड़ी परम वैराग्यता, साधुता नजर आती है।
हम्म,
और जिन लोगों को अनुभव होते हैं तो होते हैं, उनको प्रणाम है।
क्या बात है। और हाँ सही बात।
हनुमान जी कहाँ नहीं है, जहाँ हवा बह रही है हनुमान है। ये जो बिल्डिंग खड़ी है इसके बीच में हवा है तो ये टिकी है। आप अगर पूछ के देखो, जिस जो निर्माणकर्ता जिसने शुरू किया, ये इसके बीच में हवा है तो ये टिकी है, ये इन इन दीवारों पर थोड़ी ना टिकी है।
और हवा है तो हनुमान है। हाँ, वैक्यूम होता तो कैसे टिकता, सही बात है।
हाँ, ये, ये तो गिर जाएगा अगर हवा ना हो। संसार में हवा ही हवा है हर जगह, इसलिए धरती पर आकाश खड़ा है बिना एक भी खंभा।